नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से सादा ब्लाउज की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो ये देखिए कपड़ा है, वो सिंपल कपड़ा है। तो इसमें से हम जैसे सादा ब्लाउज या फोर टक्स ब्लाउज उसको कैसे बनाएंगे वो बताऊंगी। तो देखिए सबसे पहले आप ब्लाउज का अच्छे से नाप लें। जैसे देखिए कुछ लोग नए हैं, वो नाप लेना नहीं जानते हैं तो उनका ब्लाउज टाइट हो जाता है। तो देखिए आपको क्या करना है, ब्लाउज का हुक है वो खोल के रखना है, ब्लाउज के हुक खोल के रखनी है। अब देखिए यहाँ पे आपको ऐसे चेस्ट का नाप लेना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए 19 इंच आ रहा है, तो 19 इंच को लिख लेंगे। अब हमें इसके जो शोल्डर है उसका नाप लेना है। तो यहाँ पे देखिए इसके जो शोल्डर है वो है 13 इंच, 13 इंच शोल्डर हो गए। अब इसका जो गला है वो नापेंगे। तो यहाँ पे इसका गला है वो है 6 इंच। तो देखिए सबसे पहले हमें चेस्ट का, शोल्डर का और गले का तीन नाप लेने हैं। और उसके बाद देखिए जो लंबाई है उसकी भी इस तरीके से नाप लेंगे। देखिए पीछे की लंबाई है हमारी वो है 14 इंच। अब देखिए मान के चलिए कपड़े को हमें पहले डबल करके रखना है, इस तरीके से डबल करना है। अब डबल करने के बाद देखिए 19 इंच हमारे ऐसे चेस्ट है, तो यहाँ पे हमने एक निशान लगाना है 19 इंच पे। उसके बाद देखिए हम यहाँ पे लेंगे 2 इंच या 3 इंच। गुंजाइश हमेशा आपको ज़्यादा लेनी है, क्योंकि 3 इंच होगी गुंजाइश तो अगर आप कितना भी उसको टाइट करेंगे तो उसमें गुंजाइश रहेगी, आप दोबारा से इसको सिलाई खोल सकती हैं। अगर आप नाप लेने में गलती कर रहे हैं और फिर आपने 2 इंच गुंजाइश ले ली और फिर ब्लाउज टाइट हो गया तो आप पे गुंजाइश भी नहीं है, फिर आप उसको कैसे खोलोगे। तो इसलिए हमेशा आपको 3 इंच की गुंजाइश लेके चलना है। तो यहाँ पे हमने 3 इंच ले लिया गुंजाइश। अब इसको हमें काटना है, आगे और पीछे के पल्लर हैं दोनों काट लेंगे। अब देखिए काटने के बाद अब हम क्या करेंगे, जैसे हमारी जो पीछे की लंबाई है वो निकालनी है हमें। तो हमारे पीछे की लंबाई थी 14 इंच, तो हम क्या करेंगे पहले हमें 1.5 इंच लेना है यहाँ पे हमारी तुरपाई और सिलाई के लिए। अब देखिए यहाँ पे हमें 14 इंच रखना है, यहाँ पे 14 इंच। अब देखिए 14 इंच ये ले लिया। और यहाँ पे हमें आगे की साइड जो प्लेटें डालेंगे तो उसके लिए हमें यहाँ पे 1.5 इंच लेना है। अब देखिए पीछे की साइड भी हमने 1.5 इंच लिया तुरपाई के लिए, और आगे की साइड हम इसलिए 1.5 इंच ज़्यादा ले रहे हैं क्योंकि इसमें जो प्लेटें डालेंगे तो आगे का पल्लर हमेशा हमें बड़ा लेना है पीछे के पल्लर से, क्योंकि इसमें प्लेट डालते हैं तो छोटा हो जाता है। तो इस तरीके से हम इसको बराबर करके डबल कर लेंगे। ये अब देखिए यहाँ पे 4 पल्लर होने चाहिए, देखिए 4 हैं, तो यहाँ पे लगेगा हमारा आरोमल का निशान, यहाँ पे बंद वाली साइड है, यहाँ पे लगेगा गले का निशान। तो जैसे हमारा छोटा गला है तो हम यहाँ पे 6 इंच के शोल्डर लेंगे।
और आरोमल लेंगे वो लेंगे हम छः इंच। और यहाँ पे हमें चौकुटा गला, यहाँ पे हमें चौकुटा निशान बनाना है पहले, उसके बाद यहाँ से गोलाई ऐसे करके इस तरीके से। यहाँ पे देखिए कितना है, एक इंच। गले की चौड़ाई हम लेंगे यहाँ पे ढाई इंच, गले की लंबाई छः इंच, क्योंकि आगे और पीछे के दोनों साइड बराबर हैं तो यहाँ पे हम गोलाई। अगर आप डीप गला बनाना चाहते हैं तो साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लें, फिर आप चाहे कितना भी बड़ा गला कर लें। गले की जो लंबाई है वो छः इंच है, तो इसलिए मैंने शोल्डर भी छः इंच लिए। अगर डीप गला बनाएंगे तो उसके लिए हमें साढ़े पाँच इंच शोल्डर लेने हैं। अब ये पीछे का है और ये बड़ा है वो आगे का है, तो इसमें देखिए हमें क्या करना है। इसको बनाना तो बहुत सरल है, सादा ब्लाउज, इसको फोर टक्स भी बोलते हैं। तो देखिए आधा आधा इंच यहाँ पे हम इसकी गोलाई में कटिंग करेंगे, आधा आधा इंच ही करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। ये आरुमल की कटिंग कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो प्लेट है डालते हैं और यहाँ पे आगे की साइड झोल आती है, इसलिए। अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे बीच में जोड़ा हुआ था इसलिए हमने यहाँ पे कटिंग कर ली। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से हमें इंची टेप को रखना है और यहाँ पे हम 10 इंच पे एक निशान लगा लेंगे। ये 10 इंच पे एक निशान हो गया। अब इसके बाद हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो देखिए जैसे 19 इंच था हमारा पीछे का पल्ला, तो यहाँ पे साढ़े नौ इंच आएगा। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आए तो इस तरीके से देखिए 19 इंच है तो इस तरीके से इसको डबल कर ले, 19 इंच के ऐसे डबल। तो यहाँ पे इंची टेप रख के ये फिटिंग का कपड़ा निकाल लें इस तरीके से। अब इसी के बराबर हम यहाँ पे एक प्लेट डाल लेंगे। अब देखिए नीचे की प्लेट हम इसको ऐसे करेंगे, ऐसे आधा इंच दूरी रखेंगे और यहाँ पे एक प्लेट आएगी इस तरीके से। एक हो गई, यहाँ पे भी कैंची का कर। अब इसके बाद देखिए ऐसे, तो यहाँ पे हमें एक इंच लेना है, तो आधा इंच यहाँ पे, आधा इंच यहाँ पे, एक इंच की चौड़ाई लेनी है। अब देखिए हमें यहाँ पे बगली के साथ दो इंच और आरुमल की यहाँ पे आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे कैंची की कट लगा लें अच्छे से, इससे क्या है अच्छे से समझ में आए। अब इसके बाद हम दूसरी साइड भी ऐसे ही निशान लगा लेंगे। ये चौक नहीं दिखाई दे रहा है अच्छे से, तो हम दूसरे चौक से अच्छे से निशान लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने निशान लगा लिए और दूसरी साइड भी निशान लगाने हैं हमें ऐसे। अब देखिए मैं आपको बता दूं, जैसे मैंने यहाँ पे शोल्डर लिए वो छः इंच के लिए, आरोमल भी छः इंच के लिए और गले की जो लंबाई है वो भी छः इंच है। तो देखिए हमने दूसरी साइड भी निशान लगा लिए इस तरीके से करने के बाद। तो ये हमारा आगे का है।
और ये हमारा पीछे का है। तो देखिए पीछे की साइड हम प्लेट का भी निशान लगा लेंगे। इसको हमें पहले बराबर करना है। अब देखिए यहाँ पे कपड़े में जो छोटा बड़ा हो रहा है उसको बराबर कर लें, क्योंकि ऐसा हो जाता है कपड़ा छोटा बड़ा होता है तो वो दिखाई नहीं देता है, और फिर उसको बराबर कर लें। तो देखिए यहाँ पे पीछे की जो प्लेट है वो चार इंच पे आएगी। यहाँ पे बंद वाली साइड से हम ऐसे निशान लगा लेंगे चार इंच। इसकी लंबाई पाँच इंच रखेंगे प्लेट की। उसके बाद यहाँ पे हम कैंची का कट लगा लेंगे। ये हो गई पीछे की पीछे की प्लेट है। अब हमें बाजू की कटिंग करनी है। देखिए यहाँ पे इसकी जो बाजू की लंबाई है वो नापेंगे। यहाँ पे इसकी जो लंबाई है बाजू की वो है आठ इंच। देखिए हमारी जो कपड़े की लंबाई है वो है साढ़े दस इंच और यहाँ पे इसकी जो चौड़ाई है वो है उन्नीस इंच, तो काफ़ी है। तो इसमें क्या है, हमें तुरपाई भी करनी है, थोड़ी सी इसकी लंबाई भी बढ़ा सकते हैं बाजू की। तो देखिए कपड़े को हम ऐसे करके डबल करेंगे इस तरीके से। डबल करने के बाद अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे कटिंग का। तो यहाँ पे हम तीन इंच लेंगे और इसको देखिए हमें ऊपर की साइड इस तरीके से लेके जाना है, इस तरीके से। और आप पहले पेपर पे कटिंग कीजिए अच्छे से। तो पेपर कटिंग भी मैंने बताई है, जैसे बाजू की कटिंग नहीं आती है और भी आसानी से कम कपड़ा है तो उसमें से बाजू कैसे निकालनी है, तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में ज़रूर देखें। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे मोरी का जो फिटिंग का निशान है वो ऐसे आएगा। अब इसके बाद हम यहाँ पे गुंजाइश रख लेंगे और बाकी जो कपड़ा है उसकी कटिंग कर देंगे। तो जैसे मैंने हमेशा आपको कही है गुंजाइश आपको ज़्यादा लेनी है, डेढ़ इंच की गुंजाइश लें। तो देखिए यहाँ पे हमने डेढ़ इंच लिया है। ये देखिए बाजू की कटिंग हो गई। और इसकी स्टिचिंग मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी, आप हमारी स्टिचिंग ज़रूर देखें। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।